नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry and today we are going to discuss about the squad analysis of last year's defending champion of ISL Shield winner Mumbai City FC for this season 2023-24. We already know कि Mumbai City is one of the most settled squad and one of the strongest squad in the ISL and particularly जो recent past में उनकी परफॉर्मेंस रही है, जो कंसिस्टेंसी रही है isl में, वो काफ़ी काबिल तारीफ है after the take over of City Football Group. And Des Buckingham ने भी जब से पिछले तीन सालों में टीम को संभाला है, काफ़ी बेहतर परफॉर्मेंस रही है। लास्ट ईयर हम सबको पता है कि वो 18 मैच का isl में एक विनिंग स्ट्रेक देखने को मिला था। चैंपियंस लीग में यहाँ पे पहला क्लब बना था कि जो कि ग्रुप में सेकंड पे फिनिश किया था। लेकिन इस बार भी चैलेंजेस उतने ही बड़े हैं। isl में भी हमको पता है कि यहाँ पे दूसरी टीमें भी इस बार स्ट्रॉन्ग हुई है, तो वहाँ पे भी चैलेंज रहने वाला है। और साथ ही में चैंपियंस लीग में भी हमको पता है कि यहाँ पे अल हिलाल जैसी, जो कि एशिया की one of the top club है, उसके सामने वो भिड़ने वाले हैं। तो देश बकिंघम की टीम के लिए इस बार भी चैलेंज बड़े रहने वाले हैं। तो अगर टीम एनालिसिस की हम बात करें तो देश बकिंघम ने जब से पिछले तीन सालों से टीम को टेक ओवर किया है, अब देखिए एक काफ़ी कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देखने को मिली है। साथ में प्लेयरों का डेवलपमेंट भी उस लेवल पे हुआ है। chhangte का आप करियर देखिए, जिस तरह से उनका रिवाइव करियर हुआ है और जिस तरह से नेशनल टीम के लिए भी काफ़ी क्रूशियल प्लेयर बन चुके हैं। अपुया आप देख लीजिए, आप बिपिन सिंह का परफॉर्मेंस देख लीजिए, तो काफ़ी सारे ऐसे इंडियन प्लेयर है कि जिसका मेहताब सिंह एक, एक बेहतरीन सेंटर बैक का बन के उभरे हैं, जो नेशनल टीम में भी अब देखिए रेगुलर कॉलअप आने लगा है। तो I think काफ़ी एक्साइटिंग आप देखिए कि देश बकिंघम की एज ए कोचिंग जर्नी यहाँ पे रही है, particularly for the Mumbai City FC, and उनके लिए भी ये जो तीसरा साल है वो काफ़ी क्रूशियल होने वाला है मेरे हिसाब से, जिस तरह से I think जिस कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट कर रही है मुंबई सिटी। अगर हम स्क्वाड की बात करें तो गोलकीपर में ऑब्वियसली फर्स्ट चॉइस फुरबा लेचपना रहने वाले, जिन्होंने चैंपियंस लीग में भी लास्ट ईयर बेहतरीन परफॉर्मेंस दी थी और isl में भी वन ऑफ the मतलब I think strongest goalkeeper आप मानेंगे। With the feet I think he is been really really brilliant and जिस तरह की प्लेइंग स्टाइल आप क्या बोलते हैं कि देश बकिंघम खिलाते हैं, I think उसमें भी उनका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहता है। उसके बैकअप में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मोहम्मद नवाज है, जो कि भी twenty three year old Indian goalkeeper है। भास्कर रॉय एक एक्सपीरियंस गोलकीपर है जो राजस्थान यूनाइटेड से आप लाए थे, वो भी बैकअप के तौर पर यहाँ पे काफ़ी यूटिलाइज यूटिलाइजेशन वाले प्लेयर है। और उसके साथ एक यंग गोलकीपर है यहाँ पे अहान प्रकाश, उनको भी उन्होंने साइन किया हुआ है। तो ये तीन चार गोलकीपर आपके बैकअप में रहेंगे and Phurba Lechapna will be the main man for this season in ISL also in also in the Champions League. उसके बाद अगर हम बैकलाइन की बात करें तो बैकलाइन में उनके पास यहाँ पे दो फॉरेन सेंटर बैक है, जिसमें पहला तो रत्सन ग्रिफिथ्स जो कि लास्ट ईयर थे ही एंड अच्छा परफॉर्मेंस था उनका, और मुर्तबा मुर्तदा फॉल का, मुर्तदा फॉल को इस बार उन्होंने सेल कर दिया है एंड रत्सन ग्रिफिथ्स को यहाँ पे कंटिन्यू किया गया है, तो वहाँ पे चेंज नहीं किया गया। एंड सेट पीसेस में काफ़ी ज़्यादा डेंजरस है रत्सन ग्रिफिथ्स, अगर आप उनकी परफॉर्मेंस देखें तो, तो I think he will be really really crucial in ISL also I think in the Champions League. उसके साथ यहाँ पे एक और सेंटर बैक की उन्होंने साइनिंग की फॉरेन, वो है भाई तिरी, जो कि लास्ट ईयर यहाँ पे मोहन बगान के साथ जुड़े थे, लेकिन इंजरी के चलते पूरा सीजन उनका ऑलमोस्ट आप बोल सकते कि यहाँ पे खेल नहीं पाए थे। लेकिन एक प्रॉमिसिंग स्पेनियार्ड है जो काफ़ी एक्सपीरियंस भी रखते हैं isl में खेलने का भी, एंड इस सीजन उनको यहाँ पे वो लेके आए हैं, तो उनके ऊपर भी काफ़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है, क्योंकि चैंपियंस लीग में हमको पता है कि छः फॉरेनर के साथ आप खेल सकते हो, तो वहाँ पे उनका यूटिलाइजेशन I think और ज़्यादा मेरे को लगता है कि हो पाएगा, क्योंकि I think जो फर्स्ट चॉइस में भी इन isl रहेंगे वो रत्सन ग्रिफिस एंड मेथप हो सकते हैं, लेकिन चैंपियंस लीग में आपको तिरी का भी उतना ही ज़्यादा क्या बोलते हैं इंपॉर्टेंट रोल देखने को मिलेगा। अगर हम इंडियन सेंटर बैक की बात करें तो ऑब्वियसली मेहताब सिंह उनके स्टार बॉय है particularly in Indian centre back position. उसके बाद अगर बैकअप के देखें तो वेलपुया है जो कि यहाँ पे पंजाब एफसी से लोन खत्म करके आ रहे हैं, जिनका काफ़ी क्रूशियल रोल रहा था। अगर आप देखिए पंजाब एफसी का लास्ट सीजन का आई, आई लीग कैंपेन जीतने में एंड क्या बोलते हैं isl में प्रमोशन दिलाने में, तो वेलपुया आई थिंक बेहतरीन 23 year old Indian centre back I think काफ़ी एक अच्छे बैकअप के तौर पर है। उसके अलावा यहाँ पे क्या बोलते हैं कि हेलेन नोंगतू है जिसको अभी recently I think Indian youth team में भी कॉलअप आया था, तो वो भी एक promising 19-20 year old Indian centre back है। और उसके साथ एक और यहाँ पे उन्होंने सेंटर बैक साइन किया इस सीजन, वो है यहाँ पे Nathan Rodrigues from the Reliance youth champ, Goan boy, and काफ़ी प्रॉमिसिंग है, हाइट है बंदे की, अच्छा है बॉल के साथ, बिल्डअप के लिए बेहतरीन सेंटर बैक है। And I think Durand cup में उसने गोल भी मारा था सेट पीसेस से, तो he will be I think उनके लिए भी काफ़ी एक अच्छा वास्ट एक्सपीरियंस मिल जाएगा to play in such a big club like Mumbai City, particularly in ISL also as well as in the Champions League. तो I think Nathan Rodrigues भी एक ऐसा टैलेंट है जिसके लिए वॉच आउट करना चाहिए सभी इंडियन फैंस को। आ, उसके बाद अगर हम फुल बैक्स की बात करें तो फुल बैक्स में उनके पास आकाश मिश्रा जो कि यहाँ पे इस सीजन की की साइनिंग थी उनके लिए। लास्ट सीजन अगर कहीं किसी पोजीशन में मुंबई सिटी वीक लग रही थी तो ऑब्वियसली वो लेफ्ट बैक थे कि जहाँ पे विघ्नेश दक्षिणामूर्ति उतना ज़्यादा इंपैक्ट नहीं डाल पा रहे थे, तो उसकी जगह पे यहाँ पे प्रीमियम लेफ्ट बैक लेके वो आए एंड काफ़ी हेफ्टी यहाँ पे क्या बोलते कि transfer free and Mohan Bagan के साथ यहाँ पे ट्रांसफर बैटल जीत के आए हैं for this Akash Mishra. And हमको पता है कि one of the best left back India currently have, so उनकी साइनिंग यहाँ पे की गई, I think perfect signing. उसके अलावा राहुल बेके तो आपके पास थे ही थे राइट बैक पे, एंड जो एकमात्र इंडियन प्लेयर है कि जिन्होंने एफसी चैंपियंस लीग में गोल मारा हुआ है, तो I think उनका पोजीशन वहाँ पे सिक्योर है। संजीव स्टालिन यहाँ पे लेफ्ट बैक है, लेकिन लास्ट सीजन उसको राइट बैक पे भी यूज़ किया गया था, तो दोनों विंग दोनों ही फुल बैक्स के साइड वो खेल सकता है। तो संजीव स्टालिन एक अनदर यंगस्टर जो यहाँ पे उनके पास बैकअप पे है, तो फुल बैक्स में उतनी ज़्यादा उनके पास उन्होंने बैकअप नहीं रखे, लेकिन I think Helen नोंगतू या फिर नेथन रोड्रिगेज को भी आप वहाँ पे चांस दे सकते हो अगर आपको जरूरत पड़े तो। तो this is the back line of Mumbai City जो कि काफ़ी सोर्टेड है एंड रोल स्पेसिफिक उनके पास प्लेयर है, तो I think उस सेंस में कोई ज़्यादा दिक्कत है नहीं, लेकिन थोड़ी सी डेप्थ यहाँ पे मेरे को फुल बैक्स में कम लग रही है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे मिडफील्ड की, तो मिडफील्ड में उनके पास है यहाँ पे obviously Greg Stewart and Alberto Noguera जो दो फॉरेनर्स है वो लास्ट सीजन के यहाँ पे उन्होंने कंटिन्यू किए हैं। ग्रेग स्टुअर्ट का हम सबको पता है कि रोल कितना क्रूशियल था लास्ट ईयर का जो उनका isl शील्ड विनर का जो सक्सेस था उसमें, एंड उसके अलावा अल्बर्टो नोगुएरा भी काफ़ी क्रूशियल प्लेयर है, लेकिन उसको यहाँ पे इंजरी हो चुकी है एंड देखते हैं कि कितनी सीरियस इंजरी है, वो स्पेन वापस जा चुके हैं। तो I think first half of the season में शायद वो मिस कर जाए, second half of the season में हमें देखने को मिल जाते मिल जाएंगे अल्बर्टो नोगुएरा। उसके साथ यहाँ पे उन्होंने अहमद जाऊ को यहाँ पे जाने दिया एंड उसकी जगह पे वो लेके आए Yoell van Nieff from a Dutch midfielder and काफ़ी ज़्यादा वास्ट एक्सपीरियंस है यूरोप में खेलने का, तो उसको वो लेके आए हैं, दुरांत कप में मौका भी दिया है and he can play that defensive midfielder role and एक सेंटर बैक का भी रोल वो प्ले कर सकते हैं अगर आपको ज़रूरत पड़े तो। तो I think उसका भी देखना इस सीज़न काफ़ी एक्साइटिंग रहेगा, particularly in Champions League. I think उनका रोल काफ़ी क्रूशियल होने वाला है। उसके अलावा उन्होंने लास्ट मोमेंट पे एक साइनिंग की है, वो है नासिर अल खयाती, जो कि चेन्नई एफसी के लिए लास्ट सीजन खेल रहे थे, लेकिन इंजरी के चलते उन्होंने काफ़ी ज़्यादा मैचेस मिस किए, तो उसके चलते चेन्नई एफसी ने उसको यहाँ पे रिलीज कर दिया। One of the best attacking midfielder I would say in ISL.
Last season जिस तरह के पास उसके पास क्वालिटी है, अनदर डच प्लेयर, एंड उसको यहाँ पे इन्होंने बैकअप के तौर पे साइन किया है फॉर दी चैंपियंस लीग, क्योंकि चैंपियंस लीग में मैंने जैसे बोला कि छः फॉरेनर आप खिला सकते हो, तो उसमें नासिर अल खयाती जैसा एक इंपैक्ट वाला प्लेयर जो कि फ्री किक्स में अच्छा है, एंड जिस तरह की उनकी बॉल के ऊपर कंट्रोल है, I think will be really really crucial for Mumbai City in Champions League. ISL में तो वो नहीं दिखेंगे, लेकिन चैंपियंस लीग में definitely he will be crucial player for the Mumbai City. अगर इंडियन मिडफील्डर की बात करें तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है अपुया, ऑब्वियसली आपके क्या बोलते हैं कि absolute starter in that position. And उसके अलावा यहाँ पे विनीत राय है जो कि भी एक twenty three year old Indian midfielder. उसके बाद यहाँ पे आपके पास जयेश राणे है, अनदर एक्सपीरियंस मिडफील्डर। एंड उसके अलावा एक और यहाँ पे रिलायंस यूथ चैम्प से उन्होंने एक सेंटर क्या बोलते हैं कि मिडफील्डर को यहाँ पे साइन किया है, वो है यहाँ पे Franklin Nazareth, another Goan boy and nineteen year old, काफ़ी प्रोमिसिंग टैलेंट है वो भी, तो उसको भी देखने के लिए एक्साइटेड है कि किस तरह से उसको isl में कितना गेम टाइम मिलता है एंड किस तरह की यहाँ पे परफॉर्मेंस दिखाते हैं, वो भी इंटरेस्टिंग सा रहेगा। Moving on to the front line, तो फ्रंट लाइन में आप देखिए विंगर पे उनके पास बिपिन सिंह, chhangte एंड विक्रम प्रताप सिंह जो लास्ट सीजन थे वही उसके साथ ही कंटिन्यू किया है। तीनों ही काफ़ी क्रूशल प्लेयर बन के उभरे। विक्रम प्रताप सिंह भी अपनी जो क्या बोलते हैं कि जगह Starting XI में या फिर जो स्क्वाड में है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करते जा रहे हैं performance after the performance. So he will be really really crucial backup for the Chhangte and Bipin. उसके बाद अगर आप स्ट्राइकर पोजीशन पे देखें तो स्ट्राइकर पोजीशन पे उनके पास ज़्यादा ऑप्शन है। Jorge Pereyra Diaz will be the first choice obviously Argentinian, and last season भी उनका ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा था। उसके अलावा यहाँ पे आपके पास गुरकिरत सिंह है, आयुष चिकारा है, एंड एक यहाँ पे उन्होंने एक और यंगस्टर को साइन किया है, वो है यहाँ पे सेलथांग लोजेम, जो कि सुदेवा दिल्ली से यहाँ पे लास्ट सीजन आई लीग में आ, सबसे हाईएस्ट गोल स्कोरर रहे थे in terms of the Indian player की अगर हम बात करें तो उनको भी यहाँ पे उन्होंने साइन किया है। एंड गुरकिरत सिंह आपका लेफ्ट में भी खेल सकता है, तो I think Bipin Singh के ऑप्शन में उसको भी आप वहाँ पे खिला सकते हो। तो फ्रंट में भी आप देखिए काफ़ी वेराइटी वाले प्लेयर उनके पास है, एंड फ्रंट भी I think sorted out है यहाँ पे, उतनी ज़्यादा आप डेप्थ नहीं बोलेंगे विंग पे, लेकिन यहाँ पे सॉर्टेड आउट वाले प्लेयर हैं। तो overall a very good settle squad, and जो उनकी बनी बनाई स्क्वाड है वही है, एक दो प्लेयर उन्होंने लास्ट सीजन से यहाँ पे ऊपर नीचे किए हैं, एंड थोड़ी सी यहाँ पे क्या बोलते कि एज ए बेंच स्ट्रेंथ थोड़ा सा इंक्रीज किया है। uh, तो I would rate this squad as a eight point five out of ten. And अगर मैं अपनी Starting XI की बात करूँ तो फुरबा लेचमना को ऑब्वियसली मैं गोल पे रखना चाहूँगा, Mehtab and Rotson Griffiths as a centre back pair, Akash Mishra, Rahul Bheke will be the full backs. Midfield की बात करूँ तो जैसे कि नोगवेरा भी इंजर्ड हो चुका है, तो उसके चलते Yoell van Nieff, Apuia and Greg Stewart की मैं क्या बोलते कि मिडफील्ड के साथ जाना चाहूँगा। और फ्रंट लाइन होगी obviously Bipin, Jorge Pereyra Diaz and Chhangte. तो this will be the my Starting XI for the Mumbai City FC. And इस सीजन जो उनके लिए सबसे ट्रम्प कार्ड वाले प्लेयर साबित होने वाले हैं वो मेरे को लगता है कि अगेन chhangte रहने वाले हैं। chhangte उनको यहाँ पे isl एंड यहाँ पे चैंपियंस लीग में काफ़ी ज़्यादा एक इंपैक्ट वाले प्लेयर रहने वाले हैं। So let me know guys, आप क्या सोचते हो मुंबई सिटी की स्क्वाड के बारे में। एंड मेरा प्रेडिक्शन जो रहेगा मुंबई सिटी का इस सीजन के लिए isl में, I think they definitely going for their title again and I think top 2 में मैं फिनिश करता हुआ उनको देख रहा हूँ in terms of the shield winner की पोजीशन अगर आप देखें तो। एंड अगर चैंपियंस लीग की बात करें तो चैंपियंस लीग में भी मेरे को लगता है कि इस बार वो डेफिनेटली यहाँ पे राउंड ऑफ 16 में जाने की पूरी कोशिश है एंड सक्सेसफुल भी होंगे, मेरे को ये लग रहा है जिस तरह की टीम है उनके पास। So that's it from my side guys regarding Mumbai City squad analysis and I hope कि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो। Keep supporting indian football, don't forget to like share subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।